Everyone, welcome to Tubeaffairs. इस वीडियो में हम बात करेंगे 16 से 23 जून तक के बीच का banking financial awareness. और दो वीडियोस पहले आ चुके हैं June banking awareness, उन दोनों वीडियो को आप ज़रूर देखें। उस दोनों वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। इसके साथ साथ current affairs के चार वीडियोस आ चुके हैं जून मंथ के 1 से 20 जून तक के, अलग अलग पार्ट में 1 से 5 जून, 6 से 10 जून, 11 से 15 और 16 से 20 जून। तो इन चारों वीडियोस को आप ज़रूर देखें। उन चारों वीडियोस का एक अलग प्लेलिस्ट है, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो banking awareness हम शुरू करेंगे इस वीक का 16 से 23 जून तक के बीच का। So let's start the video. First question है, which international organisation approved 150 million dollar loan for the resilient Kerala programme? Resilient Kerala programme के लिए किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था बैंक ने 150 मिलियन डॉलर का लोन अप्रूवल किया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, वर्ल्ड बैंक। विश्व बैंक ने 150 मिलियन डॉलर का लोन अप्रूवल किया है केरला रेजिलेंट केरला प्रोग्राम के लिए। वर्ल्ड बैंक आर्म जो है International Bank for Reconstruction and Development approved 150 million dollar to support Kerala resilient programme against natural disasters, climate change impacts, disease outbreaks, protection of lives. तो इन सभी चीज़ों के लिए जो कमी है उसको बेहतर सुधार करने के लिए 150 मिलियन डॉलर का लोन अप्रूव किया है। और अभी हाल ही में जो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि वर्ल्ड बैंक ने 148 मिलियन डॉलर का लोन दिया है पश्चिम बंगाल को, 148 मिलियन डॉलर का लोन दिया है वेस्ट बंगाल को for enhancing rural irrigation practices. ठीक है, बात करें वर्ल्ड बैंक तो इसके नए प्रेसिडेंट कौन है? Ajay Banga. Ajay Banga World Bank के फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट हैं। He succeeded David Malpass, headquarter है वॉशिंगटन में वर्ल्ड बैंक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank launched four special bank account Unnati Samman Samriddhi S B C H S scheme to benefit women pensioners and cooperative housing society? तो किस बैंक ने चार अलग अलग तरह का बैंक खाता को जारी किया है, स्कीम जारी किया है, सॉरी, खाता धारक scheme for women pensioners cooperative societies के लिए? तो इसका आंसर होगा option B, Union Bank of India. Union Bank of India ने जारी किया है चार अलग अलग तरह का bank account scheme, Union Unnati, Union Samriddhi, Union Samman and Union S B C H S, यानी कि होम सोसाइटीज़ के लिए, कोऑपरेटिव होम सोसाइटीज़ के लिए। Unnati for women current accounts and certificate of deposit, Samriddhi भी वोमेन के लिए किया है, सेविंग अकाउंट्स रिलेटेड है, ठीक है। सम्मान पेंशनर्स के लिए है और S B C H S S all registered cooperative housing societies के लिए। तो इन चार अलग अलग इंडिविजुअल्स और सेक्टर्स के लिए यूनियन बैंक ने अकाउंट स्कीम जारी किया है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? मुंबई में है और इसके एमडी सीईओ कौन है? ए मणिमेखलाई। नेक्स्ट है एक्टिव मनी फैसिलिटी यानी कि flexi fixed deposit launched by which bank recently. Active money facility इसको जारी किया है कोटक महिंद्रा बैंक ने। एक्टिव मनी फैसिलिटी यानी flexi fixed deposit launched by Kotak Mahindra bank. Active money flexi deposit एक फैसिलिटी है जो कि बैंक का दिया जा रहा है कि एक सरप्लस अमाउंट होगा तो वो पर्टिकुलर अमाउंट फिक्स्ड डिपॉजिट्स में चला जाएगा। Surplus fund above a specified threshold are transferred from current saving account in multiple of thousand for one eighty days. एक हज़ार के मल्टीपल में जो सरप्लस होगा वो 180 दिनों के लिए एफडी में चला जाएगा। Whenever the balance in current saving accounts above a threshold. Active money lets you earn higher interest rate of up to seven percent on your saving account. तो ये सात प्रतिशत का देगा interest rate. Limit for FD surplus twenty five thousand for saving accounts and fifty thousand for current accounts, ये तय किया गया है कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा। एमडी सीईओ कौन है? उदय कोटक। हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। तो एक्टिव मनी फैसिलिटी यानी कि फ्लेक्सी फिक्स्ड डिपॉजिट ये कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा जारी किया गया है। फ्रेंड्स, current affairs के वीडियोस को आप जरूर देखिए क्योंकि banking awareness से कुछ ही क्वेश्चंस आएंगे, मुश्किल से तीन चार क्वेश्चन, लेकिन current affairs का वेटेज ज़्यादा रहेगा, तीस क्वेश्चन किसी भी मेंस एग्जाम में चालीस क्वेश्चन में। तो current affairs बहुत डिटेल में और सेलेक्टिव मैं करा रहा हूँ, एक क्वेश्चन से तीन चार क्वेश्चन निकल जाते हैं। तो आप क्वांटिटी नहीं क्वालिटी पढ़िए, क्वांटिटी तो सौ क्वेश्चन भी तीन सौ आराम से बन जाएंगे। तो आप उन सारे वीडियोस को ज़रूर देखें जो जून के current affairs है, और अपकमिंग डेज में और भी वीडियोस लाए जाएंगे current affairs के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which asset management company launched India's first ever Nifty micro cap 250 return index fund? Nifty micro cap 250 return index fund इसको जारी किया गया है Motilal Oswal asset management company के द्वारा। So Motilal Oswal asset management company has launched Nifty micro cap 250 return index fund.
अब कुछ वन लाइनर्स देख लेते हैं, क्योंकि जितना न्यूज़ रहेगा current affairs या फिर वीडियो उतना ही बनेगा, ज़बरदस्ती तो न्यूज़ बाहर से आ नहीं सकता, तो इस वीक में कम ही न्यूज़ थे। पहला हम बात करते हैं स्वामीनाथन जानकीरमन जो कि एमडी हैं एसबीआई के, इन्हें अपॉइंट किया गया new deputy governor of RBI. He replaced Mahesh Kumar Jain, M K Jain को इन्होंने रिप्लेस किया है, तो ये आपको याद रखना है। दूसरा है IndusInd bank partner with Wise global fintech company है to offer inward remittance services to NRI. वैसे एनआरआई जो यूएसए एंड सिंगापुर बेस्ड है, उनके लिए इंडसइंड बैंक ने वाइज के साथ पार्टनरशिप किया है। World Bank launched its first road safety project in South Asia, 350 million dollar financing agreement है, बांग्लादेश में इसको लॉन्च किया है। Road safety project in South Asia 358 million dollar का फाइनेंशियल एग्रीमेंट है और शुरुआत हुआ है, इसको जारी किया है बांग्लादेश से। SEBI introduced new act resolution for listed entities, listing obligations and disclosure requirements, regulation 337A। Regulation 37A के तहत एक न्यू एक्ट रेजोल्यूशन जारी किया है लिस्टिंग एंटाइटीज के लिए for obligations and disclosure requirements के लिए। Which bank launched one view multi bank aggregator feature on its mobile app? Axis bank के द्वारा जारी किया गया है, जो भी मल्टी बैंक का अलग-अलग फीचर्स होगा उसको उससे कनेक्ट करके, एक्सिस बैंक के अकाउंट से कनेक्ट करके इसको जारी किया है one view multi bank aggregator feature on its mobile app Axis bank. और फ्रेंड्स वीडियो खत्म करने के पहले आपसे कहूँगा कि इस चैनल पे कंप्यूटर अवेयरनेस का एक 16 वीडियो का प्लेलिस्ट है। अब देखिए कंप्यूटर में तो बहुत रेयर चीज़ें चेंजेस होती हैं, तो उन 16 वीडियोस को आप जरूर देखें। RRB PO clerk mains के लिए 350 प्लस क्वेश्चन है, उन्हें आप जरूर देख जाओ एक बार। और static banking का भी एक प्लेलिस्ट है 7 वीडियोस का, उसे भी आप ज़रूर देखो। तो उन दोनों वीडियोस को आप ज़रूर देखो अपने मार्क्स को मैक्सिमाइज करने के लिए, ठीक है। तो वीडियो को एंड करते हैं और आप अपकमिंग डेज में आने वाले वीडियोस को ज़रूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। So thank you very much for watching the video. Thank you.